नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Mr Boxofficewala में। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे drishyam 2 movie के ग्यारहवें दिन के अर्ली एस्टिमेट्स के बारे में, उसके नंबर्स क्या है, कलेक्शंस क्या है, क्या उसकी प्रोडक्शन निकल कर आ रही है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो बने रहिए मेरी इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। drishyam 2 movie और ग्यारहवें दिन के जो एस्टिमेट्स हमारे सामने निकल कर आ रहे हैं वो है छः करोड़ से लेकर सात करोड़ रुपए, जो कि ठीक ठाक ही है, क्योंकि मंडे को हमेशा हर एक मूवी का जो box office collection है वो गिर जाता है। जैसे कि हर एक फिल्म का गिरा है वैसे ही ड्रॉप हुआ है drishyam 2 movie का, लेकिन उसके बावजूद भी इसके जो नंबर्स हैं काफ़ी अच्छे हैं। छः करोड़ रुपए से लेकर सात करोड़ रुपए का इसका जो अर्ली एस्टिमेट्स हमारे सामने आया है, तो जिससे इसका total box office collection India में हो जाता है एक सौ उनचास से लेकर एक सौ पचास करोड़ रुपए। मतलब कि ये 150 करोड़ रुपए का टारगेट पूरा कर चुकी है सिर्फ box office india में ही। तो इसका जो कलेक्शन है बहुत अच्छा जा रहा है, लोग अभी भी इस फिल्म को देखने जा रहे हैं। तो मैं पर्सनली बताना चाहता हूं कि ये मूवी बहुत अच्छी है, सस्पेंस हो, थ्रिलर हो, फिल्म की कहानी हो, बहुत अच्छी। बेशक ये फिल्म रीमेक है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने इस मूवी को बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। आपकी क्या राय है इसके बारे में, आपको क्या लगता है? और दोस्तों बारहवें दिन का इसका कलेक्शन कितना हो सकता है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बारहवें दिन भी ये मूवी मुझे लगता है कि पाँच से लेकर छः करोड़ रुपये आराम से कमा लेगी, लेकिन इसके लिए मैं एक अपडेटेड वीडियो ज़रूर ले आऊँगा। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ। अगर नए हैं इस वीडियो में तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।